Hello friends, welcome to Bihari recipe. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ lauki ki sukhi sabji. ये रेसिपी बहुत ही आसानी तरीके से बन जाते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे बनाते हैं आज की lauki ki sukhi sabji. वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको याद दिला दें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।
आराम आराम से बोलो।
चलिए, lauki ki sabji बनाने के लिए हमने इस तरीके से Loki को काटा है, धो के छील के। आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। हमने लिए हैं कटे हुए हरा धनिया, क्रश किए हुए अदरक, एक हरी मिर्च, साबुत जीरा, मेथी दाने और हींग। कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे, फिर हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगी तब हम हाफ टेबल स्पून मस्टर्ड डालेंगे, साबुत जीरा और एक पिंच के करीब हींग डालेंगे। अच्छे से चटक जाएँगे। उसके बाद हम क्रश किए हुए अदरक, हरी मिर्च और हरा धनिया डालेंगे। इस तरीके से Loki बनाने से Loki काफ़ी फ्लेवरफुल बनती है और हरा धनिया भी हम अभी ही डालेंगे। इन्हें 20 से 30 सेकेंड हम थोड़ा सा पकाएँगे। अब हम इसमें अपने कटे हुए Loki डालेंगे। अगर आपको प्याज का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है तो आप चाहे तो एक मीडियम साइज़ के प्याज भी बारीक काट के हम डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक। हम इन्हें अच्छे से पकाएँगे। अभी हम इन्हें हाई फ्लेम पे ही पकाएँगे। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी है। आप सब अपने घरों में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। वैसे तो सबके अपने अपने तरीके हैं, एक बार इस तरीके से बना के ज़रूर देखें। सबको अच्छे से मिक्स करके हम इसे ढक्कन डाल के पकाएँगे हाई फ्लेम पे ही। ढक्कन निकाल के देखेंगे तो Loki का पानी सूख चुका होगा। अब हम इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही पकाएँगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। हम इन्हें बीच-बीच में चलाएँगे। ये देखिए, हमारे Loki अच्छे से पके नहीं थे, इसलिए हमने ढक्कन डाल के फिर से पकाए हैं 2 से 3 मिनट। तो ये देखिए, हमारी lauki ki sabji बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आप इसे पराठों के साथ सर्व करें। वैसे तो लटपट सब्जी ही सबको पसंद आती है, लेकिन अगर आपको थोड़ी सी सुखानी है तो थोड़ा सा पानी और सुखाएँगे हाई फ्लेम पर करके। हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ और वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। बेल बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी नई-नई वीडियोस आपके पास तुरंत पहुंच जाए। हम फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।